ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय दोस्वाब सभी का आपके अपने चनल में बहुत स्वागत है और बहुत आभार है अगर अभी तक आपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें कमेंट्स में आप भूले नात का नाम लिख सकते हैं इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस्मत का लिखा कोई मिटा नहीं सबाएगा, किस्मत से ज़्यादा और वक्त से पहले किसे नहीं मिलता, ये कहावत हम अक्सर लोगों से सुनते रहते हैं, और मुझे इस विशे को लेकर बहुत सारे कमेंट्स कुस दिनों से मैंने द किसे किस तरह से काम हमारी करती हैं, आप और हम सबने गीता तो पढ़ी हैं, गीता में ये लाइन और ये जो बात है, हमेशा आपको सुनने को मिलती है कि कर्मकर फल की चिंता मत कर, बस सेम उसी प्रोसेस पर आधारित है हमारी किस्मत का लिखा कोई मिटा नहीं पाएगा, ज उसके संतानों को मिलता है, बाता पिता के बूरे कर्मों का फाइदा या नुकसान उसके बच्चों को मिलता है, विकि जो विरासत है, वो हमारे परिवार से जुड़ी होती है, तो ये बात बिलकुल अपने आप में आप खुद प्रिक्टिकल देख सकते हैं, कही सारे लोग आपको ऐसे देखते हैं कि बहुत कम मेहनत में एक बहुत बड़ी सफलता को प्राप्त कर लेते हैं, बहुत से लोग कहीं दिनों तक मेहनत करते रहते हैं, पर उन्हें सफलता नहीं मिलते हैं, दोनों में जबी नसमन कनता रहें, पर बात यहां हम जिस बात की करने वो है, कि किसमत का लिखा कोई नहीं मिटा पाएगा। अगर आप यह किसमत में जो जो चीजे लिखे हुई है। आप अपनी मेहनत देखी एक बात पहले कह देना चाहता हूँ कि बहुत से लोग किसमत का लिखा कोई मिटा तो नहीं पाएगा। लेकिन जो कर्म की आजादी है, जो हमारी मेहनत, कर्म मतलब मेहनत हमारी, उस कर्म की आजादी को, उस कर्म की मेहनत को हम सिथिल कर देते हैं, मतलब हम किस्मत में है तो मिली जाएगा, इस बात को लेकर हम इस्थिर हो जाते हैं, और इस्थिरता जो है, वो अकर्मता को दर्शा तो हमारी जो किसमत में चीजे लिखी होती है उसका डाइबर्शन हो जाता है मतलब डाइबर्शन से सी बात है कि जब आप महनत करी नहीं रहे हैं तो जो आपकी किसमत में चीजे मिलने हैं वो आपको कैसे मिल पाई इसलिए किसमत में जो जो चीजे आपके लिखी हैं उसके ल लगदर्ष्टी कौन से समझेंगे कि मिली जाएगा, मिली जाएगा, और बस हम यही बात कह रहें और महनत नहीं कर रहें, तो इस वज़े से हमारी कई सारी परिश्यनिया बढ़ सकती, और हम नकारात्मक्वे में जा सकते, इसलिए अपनी महनत पूरी मांदारी से करते रहें, आपकी किस्मत में जो जो चीजे होगी वो पढ़ाव आपको मिलते जाएंगे और आप हमेशा खुश रहोगे और हमेशा आपकी जीवन में आप सफलता की हो पढ़ेंगे, क्योंकि कर्मता कर्म करना ही किस्मत है